नमस्कार प्यारे साथियों, बायोलॉजी के इस क्लास में आप सभी का स्वागत है। पिछले वीडियो में जाना गया निषेचन के बारे में। चैप्टर चल रहा है पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन, और लैंगिक जनन की तीन घटनाएं होती है, यानी कि तीन घटनाओं में इसे बांट करके अध्ययन किया जाता है, जिसमें पहला क्या है, निषेचन पूर्व घटनाएं, और दूसरा निषेचन। और इन दोनों घटनाओं के बारे में पिछले वीडियो में हमने बता दिया है, और यदि आपने उसे नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट में वीडियो है, जरूर देखें। तीसरा जो घटना आता है निषेचन पश्च घटना। निषेचन पश्च घटना, निषेचन पूर्व घटना और निषेचन के बारे में हमने पिछले वीडियो में बात कर रखा है, और आज हम बताएंगे निषेचन पश्च घटना के बारे में। तो निषेचन पश्च घटना में हमें अध्ययन क्या करना है, तो निषेचन पश्च घटना में हमें अध्ययन करना है भ्रूण एवं इसका विकास, यानी कि भ्रूण बना है और भ्रूण से उसका विकास कैसे होता है, भ्रूण का विकास कैसे होता है। हमने पहले बता रखा है कि जो अंड कोशिका है, अंड कोशिका नर युग्मक से जुड़ करके युग्मनज बनाती है और युग्मनज के विकास से भ्रूण बनता है, जाइगोट के विकास से भ्रूण बनता है, और उस भ्रूण के विकास के बारे में हम अब पढ़ेंगे। उसके बाद से दूसरा जो चीज पढ़ा जाएगा भ्रूणपोष का विकास। हमने पिछले क्लास में बताया हुआ है कि जो द्वितीयक केंद्रक है दूसरे नर युग्मक के साथ जुड़ करके एक त्रिगुणित रचना बनाता है और उसके विकास से भ्रूणपोष का निर्माण होता है। अब इस भ्रूणपोष का विकास कैसे होता है इसके बारे में बताया जाएगा। और उसके बाद से है बीज व फल का निर्माण, बीज व फल का निर्माण। तो यही जो तीन चीजें हैं आपको निषेचन पश्च घटना में बताई जाएंगी। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे क्या, भ्रूण एवं इसका विकास, भ्रूण और इसका विकास। और ये हेडिंग भी बनाया गया है कि भ्रूण का विकास या भ्रूणोद्भव, यानी कि भ्रूण का विकास कैसे होता है, यानी कि डेवलपमेंट ऑफ एम्ब्रियो और एम्ब्रियोजेनेसिस। तो किस प्रकार से भ्रूण का विकास होगा ये हमें पढ़ना है। तो यहाँ पे आवृत बीजी पौधों में दो तरह के पौधे होते हैं, एक को कहा जाता है द्विबीजपत्री और दूसरे को कहा जाता है एक बीजपत्री। तो जो द्विबीजपत्री और एक बीजपत्री पौधे हैं, प्रारंभ में दोनों के भ्रूण का विकास एक जैसे होता है, लेकिन आगे चल करके इनमें बहुत अधिक भिन्नता हो जाती है। तो सबसे पहले हम जानेंगे द्विबीजपत्री भ्रूण का विकास कैसे होता है, यानी कि द्विबीजपत्री पौधों में भ्रूण का विकास कैसे होता है इसके बारे में हम जानेंगे। और उसके बाद से हम जान लेंगे एक बीजपत्री पौधों में भ्रूण का विकास। तो सबसे पहले हम द्विबीजपत्री पौधों में भ्रूण के विकास को देखते हैं। तो हमने बता रखा है पिछले क्लास में, पिछले वीडियो में कि जो अंड कोशिका होती है, अंड कोशिका जब नर युग्मक से जुड़ता है तो युग्मनज बनाता है। क्या बनाता है? युग्मनज। यही चीज यहाँ पे देखना है कि यहाँ पे युग्मनज बन चुका है। युग्मनज या निषिक्तांड किस तरह से बनता है, इसको हमने डिटेल्स में पिछले वीडियो में बता रखा है। अब यहीं से इसका विकास होगा। कुछ समय यहाँ पे ये विश्राम अवस्था में रहता है युग्मनज, और उसके बाद से परिवर्तित हो जाता है भ्रूण में। किसमें परिवर्तित हो जाता है? भ्रूण में। अब उसका जो है विभाजन शुरू होता है। तो इस युग्मनज का विभाजन होता है सबसे पहले, और विभाजन हो करके क्या बनता है कि दो कोशिका बनती है। इस वाले एरिया को हम लोग निभाग कहते हैं और इस नीचे वाले एरिया को इसे बीजांड द्वार कहते हैं। बस आपको समझते चलना है, ये चीज़ें हमने पहले बता रखा है, और यदि आपने पिछला वीडियो देखा है तो इस वीडियो को समझने में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाला है। तो बस आपको वीडियो में बने रहना है। तो यहाँ पे इस एरिया को बीजांड द्वार कहते हैं और इस एरिया को निभाग कहते हैं। हमने इस अंदर वाले भाग को, ये जो बीजांड है, जो संरचना है, उसी को हमने यहाँ पे दिखा रखा है। आगे चल करके हम इसके अंदर वाली ही संरचना को दिखा पाएंगे, क्योंकि आगे जो है बहुत अधिक संरचनाओं के बारे में हमें पढ़ना है। तो ध्यान देना है यहाँ पे कि युग्मनज या निषिक्तांड में होता है विभाजन, यानी कि जाइगोट और ओस्पोर में होता है विभाजन। क्या होता है? विभाजन। तो दो कोशिका बनती है, एक से दो कोशिका बनती है। क्योंकि ये जो युग्मनज है द्विगुणित रचना है, पहले भी हमने बता रखा है कैसी रचना है, द्विगुणित रचना है। और इसी के विकास से क्या होता है कि दो कोशिकाएं बनती हैं, एक निभाग साइड में हो जाती है और एक बीजांड द्वार में हो जाती है। बीजांड द्वार के साइड में हो जाती है, बीजांड द्वार में नहीं। तो निभाग वाली कोशिका को नाम दिया जाता है क्या चीज? अंतस्थ कोशिका या भ्रूणीय कोशिका। ठीक है, निभाग वाली कोशिका को क्या कहते हैं? अंतस्थ कोशिका या भ्रूणीय कोशिका, यानी कि टर्मिनल सेल और एम्ब्रियोजेनिक सेल, ये नाम दिया जाता है। और ये जो नीचे वाली कोशिका है इसको नाम दिया जाता है। बस आपको समझना है यहाँ पे। अब होता क्या है कि इन दोनों में विभाजन होता है। क्या होता है? तो इन दोनों में विभाजन होता है। एक में होता है अनुप्रस्थ विभाजन और एक में होता है अनुदैर्ध्य विभाजन। तो जो ये निभाग की साइड वाली कोशिका है इसमें होता है अनुदैर्ध्य विभाजन। क्या चीज? तो अनुदैर्ध्य, यानी कि इस तरह से बीच से विभाजन होता है और एक कोशिका दो कोशिका में परिवर्तित हो जाती है। और जो बीजांड द्वार के साइड इसमें विभाजन होता है अनुप्रस्थ, और इस तरह से बीच से विभाजन होता है, यानी कि एक यहाँ पे कोशिका बन गई, एक यहाँ पे। यही जो दोनों कोशिका है हमने यहाँ पे दिखा रखा है। अब देखा जाए तो ये किस आकार का हो गया, टी शेप्ड हो गया। यह जो है हमें दिखाई दे रहा है टी आकार का। उसके बाद से क्या होता है कि हम ऊपर वाले अभी विभाजन को रोक दे रहे हैं, ऊपर वाले कोशिका के विभाजन को हम क्या कर रहे हैं, अभी रोक दे रहे हैं। अब नीचे वाली जो ये कोशिका है ये विभाजित होती रहती है, विभाजित होती रहती है और इस तरह से लंबी 10 कोशिकाओं का निर्माण करती है। इस तरह से ये विभाजन इसमें होता ही रहता है। और यहाँ पे ये जो ऊपर वाली कोशिका है इसको अधःस्फीतिका बोला जाता है इसमें का, ठीक है। ये पूरी कोशिकाओं के समूह को निलंबक कहते हैं, सस्पेंसर बोला जाता है। और इसमें के ऊपर वाली कोशिका को अधःस्फीतिका कहा जाता है, यानी कि हाइपोफाइसिस सेल बोला जाता है। और उसके बाद से इसी के नीचे वाली कोशिका को शीर्षस्थ कोशिका कहा जाता है, यानी कि जो निभाग बीजांड द्वार वाले साइड का होता है इसको शीर्षस्थ कोशिका कहा जाता है। और जो ऊपर वाले साइड का होता है यानी कि निभाग साइड का, उसको अधःस्फीतिका के नाम से जाना जाता है। अब ये जो शीर्षस्थ कोशिका है इसका नाम भी या और भी पुटिका कोशिका यानी कि वैस्कुलर सेल या चूसक कोशिका यानी कि हॉस्टोरियल सेल। तो यहाँ पे हमने बताया किसके विभाजन के बारे में, कोशिका के विभाजन के बारे में हमने यहाँ पे बता रखा है। अब बात आती है कि जो अधःस्फीतिका है और यहाँ पे जो निलंबक है इसका कार्य क्या होता है, ये क्या कार्य करता है। तो जो अधःस्फीतिका है वह विभाजित होकर मूलांकुर का शीर्ष भाग बनाती है, ठीक है, मूलांकुर का शीर्ष भाग बनाती है, वह मूल गोप का निर्माण करती है। कौन? अधःस्फीतिका। और निलंबक क्या करता है? तो निलंबक बीजांड काय से भोजन ग्रहण कर भ्रूणपोष को, भ्रूण को भोजन प्रदान करता है। भ्रूणपोष नहीं, बीजांड काय कौन सा है? तो ये वाला जो एरिया है, ये वाला, ये बीजांड काय है और इसी से क्या करता है, भोजन को ग्रहण करता है और वह भोजन किसको प्रदान करता है, भ्रूण को प्रदान करता है। उसके बाद से क्या होता है कि ये वाला जो अंतस्थ कोशिका यानी कि भ्रूणीय कोशिका था, इस कोशिका में होता है फिर से कौन सा विभाजन, तो वही अनुदैर्ध्य विभाजन, और दो कोशिका से चार कोशिका में यह बट जाता है और इसको नाम दिया जाता है क्या चीज, चतुर्थांश यानी भ्रूण, चतुर्थांश भ्रूण, क्वाड्रेंट ये नाम दिया जाता है। उसके बाद से फिर यही जो है दो भागों में किस तरह से विभाजन होता है, तो यह दो भागों में फिर से विभाजित होता है और इसके ऊपर जो है फिर एक लेयर बन जाती है, यानी कि 4 से 8 कोशिका बन जाती है। ऊपर वाले भाग को अध्याधर कोशिका बोला जाता है, यानी कि एपिबेसल सेल कहा जाता है। और नीचे वाली जो कोशिका होती है इन कोशिका को बोला जाता है अधराधर कोशिका, यानी कि हाइपोबेसल सेल, ठीक है। और इस तरह से ये 8 की संरचना बना रखा है, तो इसलिए इसको अष्टाशक या अष्टम प्रवस्था बोला जाता है, ऑक्टेंट फेज बोला जाता है, ऑक्टेंट फेज बोला जाता है। अब जो ये अधराधर कोशिका है यह मूलांकुर व अधोबीज पत्र का निर्माण करती है। किसका? मूलांकुर व अधोबीज पत्र का निर्माण करती है। और ये जो अध्याधर कोशिका है ये वाली, ये प्रांकुर व बीज पत्र का निर्माण करती है। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसको भी जानना बहुत ही जरूरी है। उसके बाद से होता क्या है, उसके बाद से ये जो कोशिका है, ये जो कोशिका अध्याधर कोशिका और अधराधर कोशिका, ये फिर से विभाजित करती है और 8 से 16 कोशिका बनाती है। और इस तरह से यहाँ पे ये जो कोशिका बनी इसको नाम दिया जाता है त्वचाजन स्तर। कौन सा स्तर है ये? 16 स्तरीय कोशिका क्या है? त्वचाजन स्तर है। और इसमें विभाजन होता है अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य, अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य विभाजन होता है। और इसके द्वारा क्या होता है कि केंद्रीय रंभजन बनता है और इसी के विकास से रंभ का निर्माण होता है। उसके बाद से मध्य बलकुट जन बनता है इसमें, और इससे जो है बलकुट का भी विकास होता है। तो यहाँ पे त्वचाजन स्तर की भी बात हो गई। और नीचे वाले भाग को वर्तुल भ्रूण बोला जाता है। क्या कहते हैं? वर्तुल भ्रूण। फिर इसके विकास से जो है एक अवस्था आती है जो कि ट्रायंगुलर एम्ब्रियो का निर्माण होता है, यानी कि बहुत अधिक कोशिकाएं बन जाती हैं विभाजित होकर के। तो यहाँ तक आप लोगों ने समझ रखा है। अब इसके आगे के फिगर को फिर हम यहाँ पे ड्रॉ करेंगे, लेकिन इससे पहले आपको ये सारी चीज़ें क्या करना है, अपने नोट में बना लेना है। और इसके बाद से नोट्स भी लिखवाएंगे और नोट्स को भी लिखते चलना है। तो एक बार आप इसे स्क्रीनशॉट लें और इसको ड्रा कर लें इस फिगर को, और उसके बाद से फिर यहाँ से हम आगे का जो फिगर है अभी इस बोर्ड पे ड्रॉ करेंगे। तो आप इसका जल्द से जल्द स्क्रीनशॉट ले लें।
हाँ तो प्यारे बच्चों, द्विबीजपत्री पौधों में भ्रूण का विकास कैसे होता है, और इसमें हमने यहाँ तक बता रखा है वर्तुल भ्रूण के निर्माण तक। और वर्तुल भ्रूण के निर्माण से क्या होता है कि ट्रायंगुलर एम्ब्रियो बनता है और इसके विकास से हार्ट शेप्ड एम्ब्रियो का निर्माण होता है। हार्ट शेप एकदम हृदयाकार, हृदयाकार एम्ब्रियो का आकार का एम्ब्रियो का निर्माण होता है। और उसके बाद से टारपेडो बनता है और टारपेडो के विकास से इस तरह की बड़ी संरचना बनती है जिसमें कि ये वाला जो भाग है इसको बीज पत्रोपरिक कहते हैं, ये वाला जो भाग है इसको अधोबीज पत्र कहते हैं और इस वाले भाग को मूलांकुर कहते हैं और यहाँ पे ये जो भाग है इसको कि बीज पत्र कहा जाता है और इस भाग को प्रांकुर यानी कि प्लूम्यूल कहा जाता है। तो इस तरह से भ्रूण के विकास से यहाँ पे इतने तरह के स्ट्रक्चर बनते हैं और यह जो स्ट्रक्चर है आपके NCERT में भी दे रखा है। तो यहाँ पे हमने कंप्लीट कर लिया द्विबीजपत्री पौधों में भ्रूण का निर्माण कैसे होता है, किस प्रकार से द्विबीजपत्री पौधों में भ्रूण का विकास होता है। अब आपको यहाँ पे हेडिंग बना लेना है निषेचन पश्च घटनाएं और इसमें लिखना है निषेचन के पश्चात निम्नलिखित घटनाएं होती है, जिसमें पहला हो जाएगा भ्रूण एवं इसका विकास, दूसरा भ्रूण पोष का विकास और तीसरा बीज व फल का निर्माण। जिसमें सबसे पहले आपको हेडिंग बनाना है भ्रूण का विकास एवं भ्रूणोद्भव, भ्रूण का विकास एवं भ्रूणोद्भव। और इसमें लिखना है संयुग्मन के पश्चात अंड युग्मनज कहलाता है। यह युग्मनज कुछ विश्राम अवस्था के पश्चात भ्रूण बनाता है। युग्मनज से भ्रूण बनने की क्रिया को एम्ब्रियोजेनी कहते हैं। एक बीजपत्री व द्विबीजपत्री पौधों में भ्रूण परिवर्धन की प्रारंभिक अवस्थाएं समान होती है, लेकिन बाद में दोनों में काफी अंतर होता है। उसके बाद से आपको हेडिंग बना लेना है द्विबीजपत्री पौधों में भ्रूण का विकास, द्विबीजपत्री पौधों में भ्रूण का विकास। और इसमें लिखना है युग्मनज एक द्विगुणित संरचना है। यह आकार में बड़ा होकर अनुप्रस्थ विभाजन द्वारा एक बड़ी आधार कोशिका यानी कि बेसल सेल तथा एक छोटी अंतस्थ कोशिका यानी कि टर्मिनल सेल बनाता है। आधार कोशिका बीजाणु द्वार की तरफ तथा अंतस्थ कोशिका निभाग की तरफ होता है। अंतस्थ कोशिका को भ्रूणीय कोशिका तथा आधार कोशिका को निलंबक कोशिका यानी कि सस्पेंसर सेल कहते हैं। आधार कोशिका का एक अनुप्रस्थ विभाजन तथा अंतस्थ कोशिका का उदग्र विभाजन द्वारा विभाजित होकर टी आकार के चार कोशिकीय बाल भ्रूण बनाती है।
निलंबक कोशिका कई अनुप्रस्थ विभाजनों द्वारा विभाजित होकर 6 से 10 कोशिका लंबी तंतुवत रचना निलंबक बनाती है। निलंबक भ्रूण कोशिकाओं को नीचे की ओर धकेलता है। प्रोएम्ब्रियो के पास स्थित निलंबक की सबसे निचली कोशिका अधःस्फीतिका कहलाती है। यही कोशिका आगे विभाजन करके मूलांकुर के शीर्ष को जन्म देती है। निलंबक का प्रमुख कार्य बीजांडकाय से भोजन को अवशोषित करके विकसित हो रहे भ्रूण को पोषण प्रदान करना है। अधःस्फीतिका के नीचे की 4 कोशिकाएं आधार कोशिकाएं तथा इसके नीचे 4 कोशिकाएं अध्याधार कोशिकाएं कहलाती है। अधराधर कोशिकाओं से मूलांकुर व बीजपत्र तथा अध्याधार कोशिकाओं से प्रांकुर व बीजपत्र बनते हैं। वृद्धि व विभाजन द्वारा भ्रूण कुछ हृदयाकार हो जाता है। भ्रूण में उपस्थित सभी ऊतक विभोज्योतकी होते हैं। हृदयाकार भ्रूण की दोनों शीर्ष पालियां वृद्धि करके दो बीजपत्र का निर्माण करती हुई नीचे की ओर मुड़ जाती है। भ्रूण के दोनों बीजपत्र एक अक्ष के साथ जुड़े रहते हैं, जिन्हें भ्रूणीय अक्ष कहते हैं। भ्रूणीय अक्ष के अग्र सिरे पर प्रांकुर तथा पश्च सिरे पर मूलांकुर होता है। द्विबीजपत्री भ्रूण का परिवर्धन सामान्य प्रकार का है। इसका उदाहरण क्रूसीफेरी कुल के सदस्य कैप्सेला बुर्सा पेस्टोरिस है। तो यहाँ पे हमने कंप्लीट कर लिया है द्विबीजपत्री पौधों में भ्रूण का विकास। अब हम जानेंगे एक बीजपत्री पौधों में भ्रूण का विकास। तो उसका फिगर हम यहाँ पे ड्रॉ करेंगे और उसके बाद से हम उसे समझेंगे कि किस तरह से एक बीजपत्री पौधों में भ्रूण का विकास होता है। तो इसका आप लोग स्क्रीनशॉट लें और इसको फिगर बनाते चलें। ये बुक में भी फिगर है, वहाँ से भी आप बना सकते हैं। प्यारे बच्चों, अभी आप लोगों ने जाना द्विबीजपत्री पौधों में भ्रूण का विकास कैसे होता है और अब हम जानेंगे एक बीजपत्री पौधों में भ्रूण के विकास के बारे में। तो अभी हमने बताया कि दोनों का प्रारंभिक विकास एक जैसे होता है, चाहे एक बीजपत्री पौधा हो या द्विबीजपत्री पौधा हो। प्रारंभिक स्थिति में दोनों के भ्रूण का विकास एक जैसे होता है, लेकिन आगे चल करके भिन्न हो जाता है। किस प्रकार से भिन्न होता है, इसी पर हम बात करेंगे। तो बताया गया कि जो अंड कोशिका है नर युग्मक से जुड़ करके युग्मनज बनाता है और उसे ही निषिक्तांड कहा जाता है। तो यहाँ पे आपको देखना है कि ये है निषिक्तांड और इसमें होता है विभाजन, और कौन सा विभाजन? ट्रांसवर्स सेक्शन, यानी कि अनुप्रस्थ विभाजन। तो अनुप्रस्थ जब विभाजन होता है तो दो कोशिका बनती है, एक निभाग के साइड में और एक बीजाणु द्वार के साइड में। तो जो निभाग के साइड में होता है उसको अंतस्थ कोशिका कहते हैं, और जो आधार के साइड में होता है उसको आधार कोशिका कहा जाता है। क्या चीज़? तो आधार कोशिका। और ये चीज़ शायद हम द्विबीजपत्री पौधों के भ्रूण का विकास जब बता रहे थे तो शायद इसको हमने छोड़ा है, तो ये यहाँ पर भी आपको समझ लेना है कि वहाँ पर भी उसको आधार कोशिका यानी कि बेसल सेल ही कहा जाता है। और ये चीज़ तो हमने बताया है। आगे चल करके क्या होता है कि इसमें अंतस्थ कोशिका में होता है अनुदैर्ध्य विभाजन और इसमें होता है अनुप्रस्थ विभाजन, और जिसके द्वारा कि दोनों दो दो कोशिकाओं में बट जाते हैं, और यहाँ पर भी टी शेप्ड बन जाता है, और इसको बाल भ्रूण कहा जाता है, प्रो एम्ब्रियो कहा जाता है, प्राक भ्रूण के नाम से जाना जाता है। और वहाँ पर भी प्राक भ्रूण ही कहा जाता है, वहाँ पर भी क्या कहा जाता है? प्राक भ्रूण ही। इतनी बातें जो है आपको समझनी है यहाँ पे। और यहाँ तक तो उसी तरह का विभाजन हो रहा है जैसे कि हमने द्विबीजपत्री पौधों के भ्रूण में जाना। फिर आगे चल करके यहाँ पे विभाजन होता है किसमें? तो अंतस्थ कोशिका में, और फिर से यहाँ पे विभाजन होता है आधार कोशिका में, और विभाजन के फलस्वरूप फिर से वो चार चार कोशिकाओं में बट जाते हैं, 4 से 8 कोशिकाओं में बट जाते हैं। और उसके बाद से यहाँ पे एक स्ट्रक्चर बनता है जिसमें कि बहुत कुछ कोशिकाएं देखने को मिलती है, और इसी से कोटिलेडोन है या प्लूम्यूल है, इनका निर्माण होता है या निलंबक का निर्माण होता है। और इसके विभाजन से हमें यहाँ पर एक बहुकोशिकीय संरचना देखने को मिलती है, और इसमें विभिन्न प्रकार के संरचनाएं बन जाती है, जैसे कि प्लूम्यूल है, बीजपत्र, बीजपत्राधार, रेडिकल। तो ये सब कुछ जो है एक बीजपत्री पौधों में भी होता है और द्विबीजपत्री पौधों में भी होता है, लेकिन यहाँ पे परिवर्तन होता है। अब आगे बढ़ेंगे तो परिवर्तन होगा, और जिसके द्वारा कि हमें इस तरह की एक संरचना देखने को मिलेगी, और यही मेन संरचना है। और इसी के विकास से ये वाला भाग इसको स्क्यूटेलम बोला जाता है। उसके बाद से यहाँ से प्रांकुर चोल का निर्माण होता है, ये वाला भाग प्रांकुर है, और प्रांकुर ही प्ररोह तंत्र का भाग है, यानी कि सूट सिस्टम है, और इसी से तना का विकास होता है। किसका? तना का। उसके बाद से ये है एपिब्लास्ट, और यहाँ पे ये संरचना देखने को मिल रही है रेडिकल यानी कि मूलांकुर, और इसी से जड़ तंत्र का विकास होता है यानी कि रूट सिस्टम का, और यही जड़ बनाता है। उसके बाद से ये रूट कैप है और ये मूलांकुर चोल है। तो इस तरह से जो है क्या होता है, एक बीजपत्री पौधों में भ्रूण का विकास होता है। तो बस आपको हेडिंग बनाना है, एक बीजपत्री, यहाँ पे थोड़ा सा लिखने में ये हो गया है, एक बीजपत्री, एक बीजपत्री पौधों में भ्रूण का विकास। और इसमें लिखना है एक बीजपत्री एवं द्विबीजपत्री पौधों दोनों में भ्रूणीय परिवर्धन की शुरुआती अवस्थाएं एक समान होती है, केवल बाद की विकास अवस्थाएं भिन्न होती है। युग्मनज एक अनुप्रस्थ विभाजन द्वारा एक आधार कोशिका तथा एक अंतस्थ कोशिका बनाता है। आधार कोशिका बीजाणु द्वार की तरफ होती है, इसे निलंबक कोशिका कहते हैं। आधार कोशिका में अनुदैर्ध्य विभाजन से दो कोशिकाएं बनती हैं। इस प्रकार एक टी आकार का बाल भ्रूण बन जाता है। इसके पश्चात आधार कोशिका के विभाजन से बनी कोशिका में फिर अनुप्रस्थ व अनुदैर्ध्य विभाजन होते हैं। इन कोशिकाओं में सबसे ऊपर निलंबक का निर्माण होता है और शेष कोशिकाएं भ्रूण के बनने में योगदान देती है। अंतस्थ कोशिकाएं निरंतर विभाजित होकर एक बिंबाकार भ्रूण बनाती हैं। इस तरह से बिंबाकार भ्रूण बनाती है। भ्रूण तथा निलंबक के मध्य स्थित कोशिकाएं बीज पत्राधार तथा मूलांकुर बनाती हैं। एक बीजपत्री के भ्रूण में एक बीजपत्र होता है जिसे स्कुटेलम कहते हैं। यही एक बीजपत्र है जिसको कि स्कुटेलम कहते हैं। यह भ्रूणीय अक्ष के एक तरफ आगे की ओर स्थित होता है तथा प्रांकुर पार्श्व में स्थित होता है। प्रांकुर के चारों ओर प्रांकुर चोल तथा मूलांकुर के चारों ओर मूलांकुर चोल होता है। तो यहाँ पे ये कंप्लीट हो गया एक बीजपत्री पौधों में भ्रूण का विकास। अब हम आगे के वीडियो में बताएंगे भ्रूणपोष का विकास कैसे होता है। भ्रूण का विकास तो हो गया एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री पौधों में, और अब हम जानेंगे भ्रूणपोष के विकास के बारे में, क्योंकि वहाँ पे एक त्रिगुणित संरचना बनी थी। द्वितीयक केंद्रक नरयुग्मक के साथ जुड़ करके भ्रूणपोष बनाता है, और भ्रूणपोष का विकास कैसे होता है हम अगले वीडियो में जानेंगे। और उम्मीद करते हैं कि यहाँ तक आप लोगों ने समझ लिया होगा। यदि समझ में आता है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, thanks for watching. जुड़े रहें Narayan Sirclasses के साथ।